हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हिमाचल प्रदेश करंट अफेयर के सेशन में। तो Hamirpur जिले की Nancy Katnoria जो है वो हिमाचल प्रदेश की पहली ambulance चालक बन गई है। Nancy Katnoria जो है वो 22 वर्ष की हैं और ambulance चलाने और मरीजों को आपातकालीन परिवहन सेवा प्रदान करने वाली राज्य की पहली महिला बन गई हैं। उन्हें सड़क हिमाचल सड़क परिवहन निगम यानी एचआरटीसी के स्कूल में वाहन चलाने के लिए प्रशिक्षित किया गया था। और आपको बता दूं कि राज्य में जो है हिमाचल प्रदेश में 14 नवंबर 2014 को 102 ambulance सेवा शुरू की गई थी। इस सेवा में राज्य भर में 125 ambulance कार्यरत हैं। जीपीएस और आवश्यक चिकित्सा उपकरणों से लैस वाहन गर्भवती महिलाओं, नवजात शिशुओं और उनकी माताओं को चौबीसों घंटे मुफ्त सेवा ये सेवा जो है वो प्रदान करते हैं। इसी के साथ आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़ सकते हो। चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें।